हेलो, नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राजीव और आप देख रहे हैं jharkhand update. दोस्तों चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। और आज के इस वीडियो में हम जानेंगे adiva brand के बारे में। दोस्तों आपको बता दें कि हाल ही में JSLPS द्वारा Adiva brand को लॉन्च किया गया है। आइए जानते हैं Adiva brand क्या है और इसे क्यों लॉन्च किया गया है। दोस्तों आपको बता दें कि 2 नवंबर 2021 को JSLPS अर्थात Jharkhand Livelihood Promotion Society Limited ने स्थानीय कारीगरों को बढ़ावा देने तथा रोजगार के अवसर प्रदान करने के लिए झारखंड के पारंपरिक आभूषणों का एक ब्रांड Adiva को लॉन्च किया है। उद्देश्य की बात करें तो Adiva brand की लॉन्चिंग का मुख्य उद्देश्य है राज्य के पारंपरिक आभूषणों को एक नई पहचान के माध्यम से बड़े बाजार से जोड़कर राज्य की विरासत आदिवासी आभूषणों अर्थात Traditional Jewellery को बचाना तथा संरक्षण करना तथा ग्रामीण महिलाओं को स्वरोजगार के लिए प्रेरित करना। यह Sakhi Mandal की महिलाओं द्वारा निर्मित आदिवासी आभूषणों को बाजार से जोड़कर उद्यमिता अर्थात entrepreneurship के नए आयाम स्थापित करने का प्रयास है। आपको बता दें कि Sakhi Mandal के उत्पादों को बड़े बाजारों से जोड़ने के लिए ही मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन द्वारा कुछ दिनों पहले palash brand की शुरुआत की गई थी, जिससे ग्रामीण महिलाओं की आय में इजाफा हुआ है। इसी कड़ी में Adiva को भी लॉन्च किया गया है और Adiva के तहत झारखंड के आदिवासी आभूषणों को बचाना और महिलाओं को स्वरोजगार के लिए प्रेरित करना इसका मुख्य लक्ष्य है। इसके अलावा आपको बता दें कि palash brand क्या है, जिसे हाल ही में मुख्यमंत्री द्वारा लॉन्च किया गया था। दोस्तों आपको बता दें कि झारखंड में Sakhi Mandal के नाम से बनी स्वयं सहायता समूह अर्थात सेल्फ हेल्प ग्रुप्स द्वारा बनाए जा रहे विभिन्न उत्पादों को व्यापक बाजार देने के लिए सरकार ने palash brand बनाया था। झारखंड की ग्रामीण महिलाओं द्वारा बनाए गए उत्पाद अब देश ही नहीं बल्कि विदेशों में भी बिक रहे हैं। इन महिलाओं द्वारा पलाश के बैनर तले निर्मित स्वदेशी उत्पाद अब अमेजन और फ्लिपकार्ट पर बिक्री के लिए उपलब्ध है। आपको बता दें कि palash brand के मुख्य उत्पाद है गांव का ढेकी चावल अर्थात ब्राउन राइस, मड़ुआ आटा, गेहूं का आटा, सरसों का तेल, हल्दी, धनिया, मिर्च मसाले, कालमेघ, लेमन ग्रास, लोबिया पलाश साबुन, डिटर्जेंट, फिनाइल, अरहर दाल, मास्क, सैनिटाइजर समेत अनेकों उत्पाद हैं। दोस्तों आपको बता दें कि palash brand के तहत अभी तक लगभग 60 उत्पाद मार्केट में उपलब्ध हैं। धन्यवाद दोस्तों, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक जुड़े रहिए jharkhand update के साथ। धन्यवाद।